तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेसिक से बिल्कुल stock market के अंदर होता क्या है और stock market के अंदर हम पैसे कैसे कमा सकते हैं, पैसे कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो स्टॉक मार्केटली बेसिकली होता ये है कि इन्वेस्ट इसके अंदर हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और Trading कर सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है, जैसे इन्वेस्टमेंट, जैसे कि आपको स्टॉक खरीद लिया, आपने कोई स्टॉक है जिसको अच्छी खासी क्वांटिटी में ख़रीद लिया, इसको कहते हैं हम इन्वेस्टमेंट, जो लॉन्ग टर्म के लिए होती है, लंबे समय के लिए। जैसे आपने कहीं सुना होगा कि यार मैंने इतने इतने रुपए के stocks खरीद रखे हैं, मैंने टाटा के stocks खरीद रखे हैं, मैंने रिलायंस के स्टॉक खरीद रखे हैं। तो ये होता है कि लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट होती है जो कि हम करते हैं, काफ़ी लोग करते हैं और करना भी चाहिए। और सेकेंडली हम आ जाते हैं Trading के बारे में। Trading क्या होता है और Trading क्या होती है? Trading बोलते हैं one day, one day player, जिसको कहते हैं एक दिन के खिलाड़ी, जो एक दिन में अपना प्रॉफिट निकाल के और गायब। ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, करने में बहुत अच्छा लगता है, लोगों को लगता है कि बहुत पैसा है, बहुत कुछ इसके अंदर मज़े हैं। जितने इसके अंदर मज़े हैं उतने इसके अंदर घाटा भी है, लॉस भी बहुत ज़्यादा जाता है इसके अंदर। तो इसमें बेसिकली होता क्या है कि इसमें एक स्टॉक हम जैसे कि आ कोई अभी स्टॉक चल रहा है जिसका भाव है एक सौ नौ रुपये, जो कि सुबह सुबह मार्केट ओपन हुआ और उसका भाव एक सौ नौ रुपये, एक सौ दस कंसीडर कर लो आप इसको, एक सौ दस रुपये, एक सौ दस रुपये, डन। और वो मार्केट ओपन हुआ, मार्केट ओपन होते ही जिस किसी ने ट्रेड लिया और ट्रेड लिया खाली इसमें और Trading में होता ही है ना कि हम वन डे कर सकते हैं, मतलब साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े तीन बजे के बीच में ही हमको पोजीशन एग्जीक्यूट करनी पड़ती है और एग्जिट भी करनी पड़ती है। ये बस एक दिन के लिए होता है, इस चीज़ को हम कहते हैं इंट्राडे। बेसिकली होता ही है जैसे कि अगर हमने एक सौ दस रुपये पे कोई स्टॉक ख़रीदा और वो स्टॉक यहाँ पे बहुत स्पीड से या तो ऊपर जाएगा या तो बहुत स्पीड से नीचे को आएगा। तो बेसिकली इसमें ये होता है, अगर इसमें स्टॉक ये एक सौ दस से उठ के और ये एक सौ, एक सौ पचास चला गया तो आपका इसमें प्रॉफिट हो गया कितने का, चालीस रुपये का। इसमें आपका फटाक से चालीस रुपये का प्रॉफिट हो गया। इसमें कुछ ऐसे सिनेरियो चलता है, इसमें कुछ इस प्रकार होता है। और इसमें होता ये है कि अगर इसमें आपने एक सौ दस रुपये पे लिया है किसी चीज़ को, किसी स्टॉक को एक सौ दस रुपये पे लिया है, तो वो एक दिन के अंदर खाली दो रुपये प्रॉफिट दिखाएगा या वो चार रुपये प्रॉफिट दिखाएगा या वो दो रुपये माइनस दिखा सकता है या चार रुपये माइनस दिखा सकता है, कुछ भी, मतलब इतने से ज़्यादा आगे ऊपर नीचे नहीं होता है। वो ज़्यादा अगर मार्केट का डे ख़राब है तो इतना प्लस माइनस हो सकता है। पर इन्वेस्ट में Trading के अंदर यही होता है कि इसके अंदर स्पीड से ऊपर जाता है ग्राफ और स्पीड से ग्राफ नीचे भी आता है। तो ये थोड़ा रिक्सी होता है और ये थोड़ा अच्छा होता है लॉन्ग टर्म के लिए। ये एक सौ दस रुपये बढ़ के आपके दो सौ भी हो सकते हैं और पाँच सौ भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए इसको करा जाता है, एक साल, दो साल, तीन साल, जितने साल के लिए आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो। और ये वन डे के हिसाब से कंसीडर किया जाता है।
आज इसमें हम अपनी सीरीज़ के अंदर बात करने वाले हैं ट्रेडिंग के बारे में। ट्रेडिंग होता क्या है बेसिकली और ट्रेडिंग के अंदर कैसे लोग काम कर सकते हैं। तो आइए हम इसी के बारे में कुछ बात करते हैं। अगर हमारी ये नई सीरीज़ है, अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो करेंगे तो अगर आप सीरीज़ को थोड़ा सा सपोर्ट वपोर्ट दिखाएँगे तो हम इस सीरीज़ के लिए आगे भी काम करेंगे। तो हमने आपको इसके बीच का अंतर बता दिया है, ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट के बीच का अंतर होता क्या है, ये हमने आपको पहले ही सिखा दिया है। देन बेसिकली हम बात करने वाले हैं ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट में क्या फ़र्क होते हैं। इन्वेस्टमेंट के अंदर हम लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं किसी भी चीज़ को। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे हम लॉन्ग टर्म के लिए बाय करते हैं। हमने आज दस स्टॉक बाय कर लिए, कोई कहता है आज मैंने दस स्टॉक बाय कर लिए, कोई कहता है आज मैंने ग्यारह stocks बाय कर लिए। तो ये चीज़ें लॉन्ग टर्म के लिए होती है। और ट्रेडिंग होती है short term. Trading short term के लिए होती है, जिसके अंदर हम इसको कहते हैं इंट्राडे, मतलब एक दिन में पोजीशन लो और एग्जिट, एक दिन में पोजीशन को एग्जिट कर दो। आ, ये मार्केट खुलता है नौ बजे समथिंग, नौ बज के पंद्रह मिनट पे मार्केट खुलता है और तीन बज के तीस मिनट पे मार्केट क्लोज हो जाता है। इसके अंदर आपको जो भी करना है इसी के अंदर करना है, एग्जिट या पोजीशन बनानी है। और सेकंड पॉइंट पे आते हैं, हमारा फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट हो चुका है। सेकंड पॉइंट प्राइस, इसमें प्राइस फ्लक्चुएट बहुत स्पीड स्पीड से होते हैं, स्पीड से इसमें प्राइस ऊपर या नीचे जाते हैं, जो कि मैं आपको पहले ही बताया। और इसमें वैल्यू होता है, इसमें वैल्यू होता है। वैल्यू जैसे कि आपको जैसे मैंने बताया था अभी, जैसे कि कुछ प्राइस बढ़ता है कुछ घटता है, तीन रुपये चार रुपये समथिंग ऐसे थोड़ा मतलब स्लो चलता है, पर ये लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है। और ये शॉर्ट टर्म में आपको रिक्सी होता है, पर शॉर्ट टर्म में आपको अच्छा खासा बेनिफिट दे देता है। तो यही है प्राइस और वैल्यू। प्राइस और वैल्यू क्या होता है ये आपको मैंने अभी बता दिया। सेकेंडली ये दो पॉइंट कंप्लीट हो चुके हैं हमारे, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। प्राइस भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, वैल्यू और प्राइस। अब टेक्निकल क्या होता है और फंडामेंटल्स क्या होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। टेक्निकल्स होता ये है, जैसे कि आपने कई बार देखा होगा या मेरी अगर इंस्टा स्टोरी आप देखते होंगे तो मैं रेगुलर्स के आपको बोलता हूँ कि आज का सपोर्ट ये है, रेजिस्टेंस ये है, सपोर्ट ये है, रेजिस्टेंस ये है, मार्केट के अंदर न्यूज़ करंटली क्या चल रही है, मार्केट क्या परफॉर्म कर रहा है, और मार्केट आज बेयरिश होने वाला है, मार्केट आज ओवरऑल नीचे जाएगा या मार्केट आज ओवरऑल ऊपर जाएगा, ये आपने टेक्निकल में देखा होगा। अब बेसिकली फंडामेंटल्स में क्या होता है कि फंडामेंटल्स में आपको लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना है। तो लो जब आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय करते हो तो आपको मार्केट का पूरा चिट्ठा देखना पड़ता है कि मार्केट कर क्या रही है, कंपनी के ऊपर कितना लोन है, कंपनी का बेसिकली मार्जिन क्या है, मन, मन, मार्जिन क्या है कंपनी का, और मार्केट इस कंपनी कितनी कर्जे के अंदर चल रही है, ये सब आपको फंडामेंटल्स तीन से चार साल के मार्केट के अंदर देखने पड़ते हैं जो स्टॉक आप खरीदने वाले हैं। और इसके अंदर आपको टेक्निकल देखना पड़ता है क्योंकि आप खाली वन डे के लिए आए हो, निकलोगे मार्केट से वन डे में फटाक से ट्रेड करके बाहर साढ़े तीन बजे। तो मैंने आपको ये फंडामेंटल ये भी क्लियर कर दिया इसका कि फंडामेंटल एनालिसिस क्या होती है और टेक्निकल एनालिसिस क्या होती है। बेसिकली टेक्निकल एनालिसिस इसमें भी होती है जो कि इक्विटी में ट्रेड करते हैं। इक्विटी में जो ट्रेड करता है उसके लिए टेक्निकल एनालिसिस इसमें भी होती है। तो फंडामेंटल मैंने आपको बता ही दिया जो कि मार्केट के बारे में क्या न्यू मतलब जो स्टॉक आप ख़रीदने वाले हैं उसके अंदर कोई कौन सी न्यूज़ चल रही है मार्केट वो जो ट्रेड जो आप लेने वाले हो उसके अंदर कोई बैड न्यूज़ तो नहीं है, जो ओनर कहीं भागने वाला तो नहीं है, ओनर कंपनी को बंद तो ना कर दे, ये होता है फंडामेंटल एनालिसिस कि उसके ऊपर कितना कर्जा चल रहा है। और टेक्निकल मैंने आपको बताया खाली वन डे के अंदर आपको देखना है मार्केट आज बियरिश है बुलिश है, मार्केट नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, आपको प्रिडिक्ट करना है, आपको न्यूज़ पढ़नी है और इस हिसाब से आपको ट्रेड करना है। सेकंड हमारे ये पॉइंट भी कंप्लीट हो चुका है, तो हमारे तीन पॉइंट कंप्लीट, एक दो तीन, और यहाँ से ये लॉन्ग टर्म वैल्यू और फंडामेंटल से। फोर्थ हमारा आ जाता है वॉलेटिलिटी, कि मार्केट में कितनी वॉलेटिलिटी है। और इन्वेस्टमेंट में इसी जगह आ जाता है हमारा रिस्क। वॉलेटिलिटी क्या होती है मार्केट के अंदर कि आज मार्केट इस जोन में ट्रेड करने वाला है, तो मार्केट कितनी स्पीड से ऊपर जाता है और मार्केट कितनी स्पीड से नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है। कहीं कभी आपने सुना होगा कि आज मार्केट बहुत तेज़ी से गिरा या आज मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर गया, तो इसको हम कहते हैं वॉलेटिलिटी। इसी को हम कंसिडर करते हैं वॉलेटिलिटी से कि जैसे कि आपने देखा होगा कि एकदम से आज न्यूज़ आती है और आज तो मार्केट बहुत ऊपर तेज़ी से उठा है, इसको कहते हैं वॉलेटिलिटी। मतलब बहुत ही स्पीड से लोग कैप्चर भी नहीं कर पाए उस ट्रेड को, इतनी ऊपर स्पीड से ऊपर मार्केट जब जाता है। इसमें ट्रेडिंग में आपको यही दिखता है। अगर आप वन डे को ट्रेड करेंगे तो आपको वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा मिलने वाली है, मतलब आपको एकदम स्पीड से फटाक से यहाँ पोजीशन बनानी है, यहाँ पोजीशन एग्जिट करनी है, यहाँ अपना प्रॉफिट, यहाँ अपन को पोजीशन बनानी है, पोजीशन एग्जिट करनी है, प्रॉफिट, यहाँ पोजीशन बनानी है, पोजीशन एग्जिट करनी है, प्रॉफिट। वॉलेटिलिटी में आपको काम करना है, बिल्कुल पूरा मिला के आपको वॉलेटिलिटी में काम करना है। तो ये तो हमारा हो गया वॉलेटिलिटी। सेकंड इसमें हमारा इन्वेस्टमेंट में आ जाता है रिस्क। अब रिस्क से क्या मतलब है? रिस्क से हमारा ये मतलब है कि जैसे कि कोई स्टॉक है, जैसे हम कंसीडर कर लेते हैं रिलायंस को, रिलायंस को हम कंसीडर कर लेते हैं। तो रिलायंस में रिस्क हमको ये देखना होता है कि जैसे कि मार्केट के अंदर हेवी फॉलिंग आ गई तो क्या पता हमने दस stocks लिए हैं तो हमारे उसकी प्राइसिंग घट ना जाए। जैसे कि हम कोई से भी छोटे स्टॉक को कंसिडर कर लेते हैं, जैसे कि हम ले लेते हैं रिलायंस पावर को। रिलायंस पावर समथिंग फोर्टीन चौदह रुपये पे चल रहा है अभी फोर्टीन रुपीज़ पे। तो अगर अभी मार्केट पे एकदम ख़तरनाक न्यूज़ आ गई या कुछ भी हुआ तो हमने जो इसके दस stocks ले रखे हैं, क्या पता ये माइनस में चल जाए, माइनस में जाके चार माइनस हो जाए तो हमारे एक स्टॉक दस रुपये का हो जाए तो हमारा तो ओवरऑल कितना का घाटा चल गया। तो ये कहीं ना कहीं रिस्क में कंसिडर होता है, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जिसके अंदर आपको मेरे को लगता नहीं है कि अभी आपको काम करना होगा। अगर आप इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर इसमें कंसिडर होता है लॉन्ग टर्म के लिए एकदम, मतलब आप एकदम बिल्कुल मान लीजिए कि एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कहीं पे, तो उसके लिए कंसिडर हो जाता है ये रिस्क। देन ये यही कुछ चलता है मार्केट के अंदर। तो अगली वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आ, ये पी एल क्या होता है, गोल्स क्या होते हैं, बोरो क्या होता है, और सेव क्या होते हैं, वोंट क्या होते हैं, नीड क्या होते हैं, नोस क्या होते हैं और सिग्नल क्या होते हैं। ये हम अगली वीडियो में बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो को अच्छा खासा सपोर्ट दिखाएंगे तो मैं अगली वीडियो में आप इसके बारे में अच्छे से एनालिसिस करके आपको बिल्कुल बता दूंगा। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और Instagram पे अगर आपने फॉलो नहीं किया तो वहाँ फॉलो कर देना। आपको डेली के लेवल्स और वहाँ पे भी आपको एक अच्छी खासी नॉलेजेबल वीडियो में रील्स पे अपलोड करता रहता हूँ। तो चलो वीडियो दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो में, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।